दोस्तों, हमें फ्रूटिंग प्लांट लगाने का तो बहुत ही शौक होता है, लेकिन जब फ्रूटिंग प्लांट पर किसी तरह से pest का attack हो जाता है तो हम बड़ी परेशानी में पड़ जाते हैं कि अब हम उन्हें कैसे दूर करें, क्योंकि यदि केमिकल दवा डालते हैं तो हमारे फ्रूट पर असर पड़ता है और उस फ्रूट को खाना हमारे लिए अच्छा नहीं है, और यदि हम ऑर्गेनिक दवा डालते हैं तो उससे हमारे pest जल्दी से कंट्रोल नहीं होते हैं। तो खासकर ऐसे जो फ्रूटिंग प्लांट होते हैं वह लेमन है, जिसमें बहुत सारे अटैक होते हैं pest के, तो इस पर बहुत बड़े बड़े से छोटे काले काले से कीड़े लगे होते हैं और पूरे प्लांट पर लग जाते हैं। थोड़ा सा भी हम अनदेखा कर देते हैं इस प्लांट को तो उस पर कीड़े लग जाते हैं, उनकी पत्तियां मुड़ जाती हैं और पत्तियों पर काला काला जम जाता है। तो ये इसका मतलब है कि इस पर pest का attack हो रहा है। तो ऐसे में इन्हें कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और साथ ही साथ कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। मेरे इस प्लांट पर पिछले महीने तक इतने ज़्यादा कीड़े का अटैक था कि पूरा प्लांट ही मेरा काला हो गया था। ढेर सारे फूल आए थे, लेकिन सारे के सारे फूल एकाएक झड़ गए, क्योंकि नींबू के प्लांट की जो टहनियाँ हैं वो तो काली हुई हुई थी और इसके पत्ते भी पूरी तरह से काले हो गए थे। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा था कि क्या है, लेकिन जब मैंने गौर करके देखा तो मुझे वहाँ पर दिखलाई दिए बहुत सारे छोटे छोटे से काले काले से कीड़े। उसके बाद जब मैंने पत्तों को पलट कर देखा तो पत्तों के पीछे भी उन सारे कीड़ों के अंडे पड़े हुए थे। यानी कि धीरे धीरे वो प्लांट को इस तरह से जकड़ लिए थे कि यदि दस पंद्रह दिन और मैं ध्यान नहीं देती तो मेरा पूरा प्लांट ही सूख जाता। देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखलाती हूँ, देखिए कितने सारे इसमें सफ़ेद सफ़ेद से आपको दिख रहे होंगे, वो सब कीड़े का ही असर है और सारे पत्तों के पीछे उन्होंने अंडा दे रखा है। तो पूरे प्लांट पर ये कीड़े, देखिए यही एक यही वो कीड़ा है जो लेमन के प्लांट पर लगता है। और मेरे इस प्लांट पर बहुत सारे कीड़े लगे हुए थे, लेकिन पिछले पंद्रह दिन पहले मैंने इन पर जिस दवा का प्रयोग किया है उस दवा के असर से ये बहुत सारे दूर हुए हैं और मेरे प्लांट पर नई नई ग्रोथ भी आ रही है। तो सबसे पहले हम जो इस पर रेमेडी करेंगे वो है ऑर्गेनिक, क्योंकि जब थोड़े से कीड़े लगे होते हैं तो ऑर्गेनिक दवा दे करके हम इसे दूर कर सकते हैं। देखिए यहाँ भी कीड़े लगे हुए हैं, तो कैसे हम इन्हें दूर करेंगे, कौन सा रेमेडी हम बनाएंगे, चलिए देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए मैंने लहसुन लिया है, क्योंकि लहसुन बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड होता है। लहसुन में एक कड़वापन होता है, उस कड़वेपन के कारण और साथ ही साथ इसकी तेज सुगंध के कारण कीड़ों को दिक्कत हो जाती है। तो इस तरह से बहुत ही जल्दी एक ये pest को कंट्रोल कर लेते हैं। तो इन दोनों लहसुन के कलियों को हम निकाल लेंगे और निकाल करके अच्छी तरह से इन्हें हम पीस लेंगे ताकि उनका एक फाइन पेस्ट बन सके और उसके बाद उन्हें हम गर्म पानी में डाल करके और रख देंगे। देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है, एक बड़े बड़ा चम्मच इसमें से पेस्ट निकला है। अब इस पेस्ट को हमें गर्म पानी में डाल देना है। ये मैंने आधा लीटर पानी को गर्म कर लिया है, आधा लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा होगा। जब पानी खौल गया है तो इसमें हमें लहसुन के इस पेस्ट को डाल देना है, क्योंकि जब पानी गर्म होता है तो लहसुन में एक प्रकार का एक ऑयल होता है जो गर्म पानी से ही रिलीज हो जाता है। रिलीज होकर के वो उस पानी में मिल जाता है, सॉल्यूशन में मिल जाता है। तो इस तरह से वो बहुत अच्छा पेस्टिसाइड बन जाता है।
आप चाहें तो इसमें एलोवेरा की पत्तियों को भी काट कर डाल सकते हैं, क्योंकि एलोवेरा की पत्तियों में भी पेस्टिसाइड का भी पेस्टिसाइड होता है। इससे बहुत अच्छा फंगिसाइड और पेस्टिसाइड बनाया जा सकता है। तो आप चाहें तो इसकी पत्तियों को भी काट करके और पानी में सोख करके बारह घंटे के लिए रख दें, तो उस तरह इससे भी एक बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड बन जाएगा। यहाँ पर मैं इसे नहीं ले रही हूँ, मैं अभी लहसुन को ही ले रही हूँ और साथ ही साथ मैं लूँगी नीम ऑयल। ये देखिए दोस्तों, पानी ठंडा हो चुका है और इसे मैंने जब डाला था तो इसमें लहसुन के की जो छिलके थे वो भी पीस गए थे, तो उन्हें हमें छान लेना है। छान करके एक छन्नी से और इनका पानी निकाल लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर मैं छान ले रही हूँ, छान करके पानी इसका निकाल ले रही हूँ ताकि इसका जो ऐसा लिक्विड निकले जिसमें कि इसके जो छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं वो नहीं मिले, नहीं तो जो हमारे स्प्रेयर हैं उनकी जाली में ये छोटे छोटे पार्टिकल्स फंस जाएंगे तो अच्छे से पानी इसका स्प्रे नहीं हो पाएगा। अब इनके जो छिलके निकल आए हैं उसे भी हम पानी में डाल करके या मिट्टी में डाल करके छोड़ देंगे, तो वैसे भी वो बहुत अच्छा पेस्टिसाइड का काम करेंगे, तो वो हमारे वेस्ट नहीं होंगे। तो इसे हम स्प्रेयर में डाल देते हैं और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा नीम ऑयल भी मिला देंगे। तो नीम ऑयल बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड होता है, तो इसे हम दो चार बूंद डाल देंगे नीम ऑयल को, ताकि उसमें मिल करके वो बहुत अच्छा। और ये देखिए मैंने एलोवेरा जेल को भी फुला कर रखा हुआ है, बाद में मैं इसे भी अपने पेस्टिसाइड के रूप में काम में ला सकती हूँ। बस थोड़ा सा आधा चम्मच डाल देना है, जिससे कि हमारे जो सॉल्यूशन है पहले तो ही लहसुन के कारण वो कड़वे हो चुके हैं, उसमें नीम ऑयल डाल देंगे तो और भी ज़्यादा वो कड़वे हो जाएंगे। अच्छी तरह से इन्हें शेक कर लेना है और शेक करने के बाद हमें पूरे प्लांट पर स्प्रे कर देना है। प्लांट के एक एक पत्ती और एक एक डाल पर इसका स्प्रे करना ज़रूरी होगा, क्योंकि जब पेस्ट बहुत ज़्यादा लग जाता है तो हमें हर पत्ती को, हर डाल को इससे नहलाना बहुत ही ज़रूरी है। जब पूरी तरह से पत्ते और इनकी डालियाँ भीग जाएंगी इस सॉल्यूशन से, तभी जाकर हमारे पेस्ट कंट्रोल होंगे। अच्छी तरह से स्प्रे में हमें प्रेस कर लेना है, हवा उसमें भर लेनी है। उसके बाद जब हम पूरी धार से, तेज़ धार से इस पर स्प्रे कर, देखिए यहाँ भी एक कीड़ा लगा हुआ है, तो जैसे ही इस पर ये सॉल्यूशन पड़ेगा थोड़ी देर में ही वो डेड हो जाएंगे। तो धीरे धीरे इस तरह के पूरे प्लांट को हमें नहला देना है, क्योंकि हमारे प्लांट बुरी तरीके से पेस्ट के अटैक में आ गए हैं, तो हमें इन्हें नहला देना है ताकि ये पूरा प्लांट हमारा भर सके। ये ट्रीटमेंट दोस्तों मैंने पंद्रह दिन पहले किए थे, तो उसके बाद आप आपको दिख रहा होगा कि मेरे प्लांट पे कुछ पत्ते कुछ बहुत ही हरे हरे से दिख गए हैं और हरे हरे पत्तों के बाद उनमें कुछ फ्लावर भी आए हैं और कुछ छोटे छोटे से लेमन भी लग गए हैं। तो लगातार हमें हर पंद्रह दिन पर ये ट्रीटमेंट करते रहना है। देखिए एक और दूसरा मेरे नींबू का प्लांट है, उस पर भी पत्ते जो हैं वो मुड़ गए हैं, मुड़े हुए पत्ते हैं, कहीं कहीं से पत्ते जो हैं वो कीड़ों के द्वारा खाए हुए हैं। तो इस प्लांट पर भी ये देखिए बड़े बड़े से नींबू लगे हैं, लेकिन इन पर भी उस पेस्ट का अटैक हुआ है। तो हमें भी इस प्लांट को पूरी तरह से नहला देना है, एक एक पत्ते को, एक एक डाली को, ताकि कहीं भी कीड़े का कोई एक लार्वा भी रह गया हो या उसके अंडे रह गए हो तो वो भी बिल्कुल से वो डेड हो जाए।
दोस्तों ये तो हो गया ऑर्गेनिक उपाय, लेकिन यदि आपके प्लांट पर बहुत सारे कीड़े लगे हुए हों, पूरे प्लांट पर भर गए हों, जैसे मेरा प्लांट पंद्रह दिन पहले था तो पूरे प्लांट मेरे काले हो गए थे, प्लांट के सारे पत्ते काले हो गए थे और कम से कम प्लांट के पंद्रह से बीस जो पत्ते हैं उस पर ये कीड़े लगे हुए थे। और देखिए प्लांट के पत्तों के जो पीछे है वो ढेर सारे कीड़ों के अंडे दिए हुए हैं और उन्हीं अंडों से छोटे छोटे से कीड़े लगातार निकल रहे हैं। तो ऐसे में हमें ऑर्गेनिक जो पेस्टिसाइड होता है वो बहुत ज़्यादा काम नहीं करता है दोस्तों। तो यदि ऐसा होता है तो आप उसके लिए केमिकल भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अभी आपके प्लांट पर कोई भी फल नहीं लगा हुआ है। तो फल नहीं लगा हुआ है तो ऐसे में आप केमिकल पेस्टिसाइड का यूज़ करते हैं तो बहुत जल्दी ये कंट्रोल हो जाता है और तब आपके प्लांट जल्दी से जल्दी जो है वो स्वस्थ हो जाएंगे। और इसी तरह से मेरे प्लांट पर भी, पूरे प्लांट पर मेरी काले काले ऐसे कीड़े भरे हुए थे और सभी पत्तों के पीछे ढेर सारे छोटे छोटे से अंडे थे। तो इसलिए मुझे शुरुआत में केमिकल का ही उपयोग करना पड़ा। पंद्रह दिन पहले मैंने केमिकल का यूज़ किया था और उसके बाद बदला ये हुआ कि पंद्रह दिन के बाद मेरे फिफ्टी परसेंट जो पेस्ट हैं वो कंट्रोल हो गए और नए नए पत्ते आ गए और उन पत्तों पर बहुत अच्छे उन पत्तों में चमक आ गई और हमारे फ्लावर्स भी निकलने शुरू हो गए, वो मैं अभी आपको दिखलाऊंगी। और साथ ही साथ छोटे छोटे फ्रूट भी लग गए। तो ये देखिए दोस्तों, ऐसी जब स्थिति हो जाए तो ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड से काम नहीं चलता है, क्योंकि इतनी ज़्यादा मात्रा में ये कीड़े हो गए थे कि अब इन कीड़ों को यदि कंट्रोल नहीं किया जाए तो फिर ये हमारे प्लांट को ही ख़राब कर देंगे। तो जब ऐसी स्थिति आपके प्लांट के साथ आए तो उसके लिए क्या रेमेडी हो सकता है वो मैं अभी आपको यहाँ बतलाती हूँ। ये देखिए कितने सारे पत्ते जो है वो मेरे काले काले से हो चुके हैं और उसके बाद जब मैंने उन पर ये केमिकल डाला है तो उसके बाद मेरे जो प्लांट है वो बहुत कंट्रोल में आ गए। तो उसके लिए आप लीजिएगा ये करेंट। करेंट जो है ये केमिकल पेस्टिसाइड है, ये बहुत काफ़ी स्ट्रांग होता है। तो डेढ़ लीटर पानी में आप इसके दो बूंद डालिए, सिर्फ दो बूंद। डेढ़ लीटर पानी में आपको दो बूंद डालना है। लेकिन सबसे पहला रेमेडी तो आपको ये करना है कि स्प्रेयर लेकर के बहुत तेज़ धार से आपको इस पर पानी का स्प्रे करना है, जिससे कि पूरा प्लांट आपका धुल जाए। हो सकता है थोड़े थोड़े जो लार्वा हैं या उनके अंडे हैं या छोटे छोटे से कीड़े हैं वो इस पानी की धार से निकल कर नीचे गिर जाएंगे। उसके बाद आपको ये भी करना है कि जैसे मैंने आपको दिखलाया कि मैंने बहुत सारे पत्ते तोड़ तोड़ करके प्लेट पर रखे हुए हैं, तो ऐसे जितने भी आपको अंडे से भरे हुए पत्ते दिखेंगे उन सबको आप तोड़ करके और हटा दें। तो ये दोनों रेमेडी करने के बाद तीसरी रेमेडी में आप ये कीजिएगा कि डेढ़ लीटर पानी में दो बूंद इस केमिकल की सॉल्यूशन को मिलाइएगा और उसके बाद उस पर स्प्रे कीजिएगा। तो देखिए पंद्रह दिन के अंदर में आपको ये जो है चेंज दिखलाई देने लगेगा और तब आपके प्लांट पर फूल भी आने लगेंगे और धीरे धीरे देखिए छोटे छोटे फल भी आने लगेंगे। तो फिफ्टीन डेज पहले मैंने वो किया था, उसके बाद अब पंद्रह दिन के बाद जब काफ़ी कंट्रोल हो गए हैं तब मैं इस पर ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड यूज़ कर रही हूँ, जो कि मैंने बनाया है अभी।
लहसुन से। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने लेमन के प्लांट को बचा सकते हैं। मैंने तो बचा लिया, तो आपके साथ भी यदि इस तरह के प्रॉब्लम आए हो तो आप इसी तरह से सॉल्यूशन दे करके अपने लेमन के प्लांट को बचा सकते हो। और देखिए अब मेरे प्लांट में कितनी नई नई ग्रोथ आ गई है और छोटे छोटे से लेमन भी आपको दिखलाई दे रहे होंगे। तो ठीक है दोस्तों, यदि मेरी ये शेयर आपको अच्छी लगी हो, शेयरिंग अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के लिए, तब तक मेरे साथ बने रहें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। और साथ ही साथ आपके लेमन के प्लांट यदि इस तरह से बच जाते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।